नमस्कार, Evening news में आपका स्वागत है। आइए दिन भर के मुख्य खबर पर नजर डालते हैं। पीएम मोदी ने मन की बात में झारखंड के एलोवेरा विलेज की तारीफ की। पीएम मोदी ने आज रविवार को मन की बात में झारखंड के एलोवेरा विलेज देवरी की सराहना की। उन्होंने कहा कि रांची के सतीश कुमार ने पत्र के माध्यम से झारखंड के एलोवेरा विलेज देवरी की ओर उनका ध्यान दिलवाया। बता दें, देवरी गांव की महिलाओं ने मंजू कच्छप के नेतृत्व में एलोवेरा की खेती की है। इससे इन महिलाओं की न सिर्फ आमदनी बढ़ गई बल्कि इससे स्वास्थ्य के क्षेत्र में लाभ भी मिला है। बता दें, झारखंड के रांची जिले के नगरी प्रखंड स्थित देवरी गांव को आज लोग एलोवेरा विलेज के रूप में जानते हैं। इस एलोवेरा की खेती गांव के हर आंगन और खेत में बखूबी हो रही है। झारखंड में चक्रवात गुलाब का असर आज शाम से। मौसम विभाग के अनुसार राज्य में चक्रवात गुलाब का असर रविवार की शाम के बाद देखने को मिलेगा। चक्रवात का क्लाउड बैंड राज्य के दक्षिणी और मध्य जिलों तक फैला हुआ है। इसके कारण राज्य के विभिन्न जिलों में हल्के से मध्य दर्जे की बारिश के साथ मेघ गर्जन और वज्रपात की भी संभावना है। इसके साथ ही तेज हवा भी चल सकती है। मौसम विज्ञानी अभिषेक आनंद ने बताया कि पूर्वी केंद्र बंगाल की खाड़ी में बना कम दबाव का क्षेत्र गहरे अवपात में तब्दील हो गया है। 28 सितंबर को राज्यपाल जनजातीय संग्रहालय का उद्घाटन करेंगे। कोल्हान विश्वविद्यालय के जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषा विभाग में नवनिर्मित जनजातीय क्षेत्रीय संग्रहालय का उद्घाटन 28 सितंबर को झारखंड के राज्यपाल रमेश बैस करेंगे। बता दें, वर्चुअल मोड पर इसका उद्घाटन किया जाएगा। उद्घाटन समारोह का लाइव प्रसारण कोल्हान विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर भी देखा जा। दिल्ली रोहिणी घटना के बाद झारखंड में सुरक्षा बढ़ी। दिल्ली के रोहिणी कोर्ट में सरेआम घुसकर अपराधी द्वारा हत्या कर दिए जाने की घटना के बाद झारखंड में भी अदालतों की सुरक्षा बढ़ा दी गई है। हालांकि धनबाद के जज उत्तम आनंद की हत्या के बाद से ही राज्य में न्यायालयों की सुरक्षा बढ़ाने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई थी। बता दें, इस मामले में सुनवाई के दौरान झारखंड हाई कोर्ट ने भी सरकार को कोर्ट की सुरक्षा बढ़ाने का आदेश दिए थे। हाई कोर्ट के आदेश के बाद राज्य भर के अदालतों में सुरक्षा बलों की संख्या बढ़ाई हुई है। वायु प्रदूषण से झारखंड में तैंतीस हजार लोगों की मौत। झारखंड में प्रदूषण के कारण होने वाली बीमारियों से 2019 में करीब तैंतीस हजार लोगों की मौत हुई है। इसका कारण राज्य के घरों में जलावन के रूप में लकड़ी और कोयले का अधिक उपयोग है।
बता दें, यह अमेरिका के बोस्टन शहर में स्थित हेल्थ इम्पैक्ट इंस्टीट्यूट के अध्ययन में पाया गया है। अमेरिका स्थित इस संस्थान की रिसर्च स्कॉलर पल्लवी पंत ने इससे संबंधित अध्ययन किया है। पल्लवी पंत का कहना है कि झारखंड में आज भी खाना बनाने के लिए जलावन के रूप में लकड़ी और कोयले का उपयोग हो रहा है। यहाँ के कई शहर गंभीर रूप से प्रदूषित हैं। वर्ष 2019 में जो मौतें हुई हैं, इनमें से करीब तैंतीस हज़ार लोगों की मौत कारण प्रदूषण जनित बीमारियां थी। झारखंड में बाबा बैद्यनाथ का दर्शन हुआ आसान। बाबा मंदिर में प्रवेश के लिए ई पास की सुविधा को और बेहतर करते हुए अग्रिम ई पास निबंधन का समय सात दिनों से बढ़ाकर पंद्रह दिनों तक कर दिया गया है, ताकि श्रद्धालु अपनी सुविधा अनुसार स्लॉट बुक कराकर बाबा बैद्यनाथ मंदिर में प्रवेश कर पाएँ। बता दें, इसके अलावा श्रद्धालुओं की सुविधा के लिए निःशुल्क ई पास निबंधन की सुविधा के लिए एकमात्र वेबसाइट darshan dot Babadham dot O R G जारी किया गया है। इस संबंध में डीसी मंजूनाथ भजंत्री ने आदेश जारी कर दिया है। वहीं श्रद्धालुओं से आग्रह करते हुए कहा गया है कि शत प्रतिशत नियमों का अनुपालन करते ही जारी वेबसाइट से ई पास प्राप्त करने के बाद ही मंदिर में प्रवेश की अनुमति होगी। सीएम Hemant ने लालू प्रसाद को बताया अभिभावक। झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन नई दिल्ली के दौरे पर हैं। बता दें, झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन नई दिल्ली में हैं। इसी क्रम में उन्होंने शनिवार की देर रात लालू प्रसाद से मुलाकात की। सीएम हेमंत सोरेन ने ट्वीट के जरिए लालू प्रसाद को अपना अभिभावक बताते हुए कहा कि कल देर रात उन्होंने दिल्ली में राजद सुप्रीमो और अभिभावक स्वरूप आदरणीय लालू प्रसाद जी से मुलाकात की, उनका कुशल क्षेम पूछा। वे उनके उत्तम स्वास्थ्य व दीर्घायु होने की कामना करते हैं। 27 सितंबर को भारत बंद, मशाल जुलूस आज। संयुक्त राष्ट्र किसान मोर्चा द्वारा 27 सितंबर को आहूत भारत बंद के समर्थन में रविवार को राजधानी रांची सहित सभी जिला मुख्यालयों में गैर भाजपा दल मशाल जुलूस निकालेंगे। बता दें, प्रदेश कांग्रेस के प्रवक्ता सतीश पॉल मुंजनी ने बताया कि शाम पाँच बजे राजधानी में कांग्रेस मुख्यालय से शहीद चौक होते हुए अल्बर्ट एक्का चौक तक मशाल जुलूस निकाला जाएगा। अल्बर्ट एक्का चौक पर सभी गैर भाजपा दलों के लोग शामिल होकर विरोध दर्ज कराएंगे। वहीं 27 सितंबर को आम लोगों से भारत बंद को पूर्ण सफल बनाने की अपील की जाएगी। गुमला में डायन बिसाही में तीन लोगों की हत्या। झारखंड के गुमला थाना से 20 किलोमीटर दूर लूटो पंसो गांव में डायन बिसाही के शक में एक ही परिवार के तीन लोगों की निर्मम हत्या कर दी गई है। बता दें, घटना शनिवार देर रात की है। मृतकों में वृद्ध बंधन उरांव, उनकी पत्नी सोमरी देवी और बहू बासमतिया देवी भी शामिल हैं। पुलिस ने दो रिश्तेदारों को गिरफ्तार कर लिया है। वहीं बताया जा रहा है कि बासमती का पति दूसरे राज्य में मजदूरी करने गया है। फिलहाल गांव में पुलिस पहुंचकर मामले की छानबीन में जुट गई है।
रांची में डीएसपी की पत्नी से चैन छीनने का प्रयास। रांची में दिन दहाड़े झारखंड हाई कोर्ट की महिला अधिवक्ता एवं डीएसपी की पत्नी से सोने की चैन छीनने का प्रयास हुआ है। हालांकि महिला ने हिम्मत जुटाकर बाइक सवार अपराधियों को उनके मंसूबे में कायम नहीं होने दिया। बता दें, इस छीना झपटी में चैन का आधा हिस्सा महिला के पास और आधा लुटेरे के पास रह गए। महिला ने लुटेरों को जमीन पर पटक कर बचा आधा हिस्सा भी अपने कब्जे में कर लिया। इस संबंध में थाना में शिकायत दर्ज कराई गई है। बता दें, अरगोड़ा थाना पुलिस मामले की छानबीन कर रही है। झारखंड आंदोलनकारियों को जरूर मिलेगा राजकीय सम्मान, शिबू सोरेन। झारखंड आंदोलनकारी संघर्ष मोर्चा का प्रतिनिधिमंडल शनिवार को झारखंड आंदोलनकारी के अगुवा दिसोम गुरु शिबू सोरेन से उनके आवास पर मिला। प्रतिनिधिमंडल ने राज्य के लिए संघर्ष करने वाले झारखंड आंदोलनकारियों को सरकार द्वारा राजकीय मान सम्मान, नियोजन, पेंशन व पहचान नहीं दिए जाने की शिकायत की। इस पर शिबू सोरेन ने कहा कि एक बार सरकार से मिलकर बात करें, फिर मुझे बताएं। जरूरत होगी तो मैं खुद इस बारे में बात करूंगा। आंदोलनकारियों की बातें जरूर सुनी जाएगी। उन्होंने कहा कि सभी झारखंड आंदोलनकारियों को राजकीय सम्मान दिया जाएगा। प्रतिनिधिमंडल में मोर्चा के केंद्रीय उपाध्यक्ष प्रफुल्ल तत्वा, शिवलाल मरांडी प्रमुख थे। झारखंड में संक्रमण नहीं के बराबर। झारखंड में कोरोना का संक्रमण अब नहीं के बराबर है। बता दें, कई जिलों में तो लंबे समय से कोरोना का कोई केस नहीं मिला है। वहीं राज्य के सात जिले ऐसे हैं जहां पिछले एक माह में कोई कोरोना मरीज नहीं मिला है। बता दें, इनमें दुमका, गिरिडीह, गुमला, कोडरमा, पाकुड़, पलामू तथा सरायकेला खरसावां शामिल हैं। साथ ही इन जिलों में सरायकेला खरसावां को छोड़कर शेष अन्य जिलों में वर्तमान में कोई भी संक्रमित नहीं है। झारखंड में बीमा योजनाओं से एक माह में 25 लाख ग्रामीण जुड़े। संक्रमण के कालखंड में ग्रामीणों के सशक्तिकरण के लिए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन द्वारा किया जा रहा प्रयास रंग ला रहा है। बता दें, एक ओर हड़िया दारू निर्माण और बिक्री कार्य में संलग्न तेरह हजार से अधिक महिलाओं को पिछले एक वर्ष में फूलो झानो आशीर्वाद अभियान से जोड़कर उनके लिए आजीविका के साधन सृजित किए गए। वहीं पिछले एक माह में 25 लाख लाभुकों को जीवन, दुर्घटना एवं स्वास्थ्य बीमा योजना से जोड़ा गया है। इसके साथ ही सरकार 30 लाख लोगों को बीमा योजना से जोड़ने के अपने लक्ष्य की ओर कदम बढ़ा चुकी है। बता दें, ग्रामीण विकास विभाग ने 7 अगस्त से बीमा कराए अभियान की शुरुआत कर सखी मंडल की महिलाओं को बीमा योजनाओं से जोड़ने की पहल की थी।
भारतीय महिला फुटबॉल टीम की करिश्मा ने झारखंड सरकार को सराहा। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का खेल प्रेम जग जाहिर है। बता दें, दूसरे राज्यों के खिलाड़ी भी उनके खेल प्रेम के मुरीद हो गए हैं। जमशेदपुर में चल रहे भारतीय महिला फुटबॉल कैंप में भाग लेने वाले खिलाड़ी भी मानते हैं कि हेमंत सोरेन के कारण ही नेशनल कैंप का आयोजन हो पाया है, नहीं तो इसका होना मुश्किल था। बता दें, टीम में शामिल गोवा की करिश्मा पुरुषोत्तम ने शनिवार को बातचीत में बताया कि हम लोग मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का शुक्रिया अदा करते हैं, उन्हीं के प्रयास से यहां पर कैंप आयोजित हो पाया है। कोरोना महामारी के कारण कोई भी राज्य कैंप आयोजित करने में रुचि नहीं दिखा रहा। झारखंड के नौ दिव्यांग युवाओं को हुनरबाज पुरस्कार से सम्मानित। केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय ने झारखंड के नौ दिव्यांग युवाओं को हुनरबाज पुरस्कार से सम्मानित किया है। केंद्रीय सचिव एन एन सिन्हा ने उन्हें ऑनलाइन कार्यक्रम में सम्मानित किया। मंत्रालय ने देश के बारह राज्यों से चुनिंदा छियासठ युवाओं को हुनरबाज पुरस्कार से सम्मानित किया है। बता दें, झारखंड के गढ़वा की कुलवंती बाड़ा, हजारीबाग की सुनीता टुडू व शबनम खातून, दुमका की सावित्री कुमारी, खूंटी की आशा टुडी, बोकारो के अबोध महथा व तेजिया कुमारी, धनबाद की पिंकी कुमारी और रांची के नेहा रेखा कुमारी को हुनरबाज पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। झारखंड चैम्बर चुनाव 28 को चैम्बर भवन में होगी मतगणना। रविवार 26 सितंबर को सुबह 10 बजे से शाम 5 बजे तक और सोमवार 27 सितंबर और मंगलवार 28 सितंबर को सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक मत डाले जाएंगे। बता दें, मतगणना 28 सितंबर को चैम्बर भवन में होगी। मतगणना के लिए 20 कंप्यूटर लगाए गए हैं। क्रमांक के अनुसार सदस्यों का दिन तय किया गया है। वहीं चुनाव पदाधिकारी ललित केडिया व अंचल किंगर ने बताया कि तीन दिवसीय चुनाव में रविवार को वोटर क्रमांक संख्या एक से चौदह सौ तक मतदान होगा। मनी लॉन्ड्रिंग के आरोप में फंसे उषा मार्टिन कंपनी के महाप्रबंधक मार्केटिंग प्रमोद कुमार फतेहपुरिया की अग्रिम जमानत याचिका पर ईडी ने विशेष न्यायाधीश पीके शर्मा की अदालत में आंशिक सुनवाई हुई। अदालत ने अगली सुनवाई की तिथि 20 नवंबर निर्धारित की है। बता दें, प्रमोद कुमार की ओर से 11 जून को अग्रिम जमानत याचिका दाखिल की गई थी। प्रवर्तन निदेशालय ने उषा मार्टिन के खिलाफ 190 करोड़ रुपए से जुड़े हुए आयरन ओर के केस में चार्जशीट दाखिल की है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.